हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी for stock. So guys, इस वीडियो में आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं
आईडीबीआई बैंक लिमिटेड, जिसके अंदर आज काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त ब्रेकआउट आया है और साथ में आज इंट्राडे के अंदर बहुत ज़बरदस्त के अंदर तेज़ी बनी रही थ्रू आउट द डे और क्लोजिंग जो इसके अंदर हुई है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त के अंदर हुई है। और अगर हम देखें इसके अंदर यहाँ से एमएससीडी के अंदर, तो एमएससीडी के अंदर काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ से एक ब्रेकआउट इसके अंदर आता हुआ दिखाई दे रहा है। एक पॉजिटिव यहाँ से इंडिकेशन मिल रहा है स्टॉक के अंदर और वॉल्यूम इसके अंदर अगर हम देखें पिछले सात से आठ दिनों का बहुत ज़बरदस्त के अंदर अपट्रेंड बना हुआ है। अब कारण क्या है कि आज स्टॉक इतना दौड़ा है? देखिए, इसके पीछे एक कारण है और वो ये है कि इसके अंदर आईसीएआर ने उसने जो है इसकी रेटिंग को अपग्रेड किया है। आईसीआरए ने इसकी जो रेटिंग है वेरियस बॉन्ड्स, टायर्स बॉन्ड्स वगैरह की उसकी रेटिंग है उसको उसने ए प्लस कर दिया है, यानी कि वहाँ पर उसने थोड़ा सा इंडिकेशन दिया है कि कंपनी के जो स्टैंड अलोन अगर हम बात करें, कंपनी के जो स्टैंड अलोन क्रेडिट प्रोफाइल है उसके बेसिस पर उसकी जो रेटिंग है उसको अपग्रेड किया गया है। और रिसेंटली एलआईसी की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से जो इसके डाइवेस्टमेंट की जो न्यूज़ खबरें आ रही थी उसकी वजह से स्टॉक के अंदर काफ़ी टाइम से स्टॉक ने काफ़ी लंबे टाइम से कंसोलिडेशन का फेस इसने यहाँ पर पकड़ा हुआ है। और इस फेस का एक रिसेंटली ब्रेकआउट आया था, बट उसके नेक्स्ट डे स्टॉक सस्टेन नहीं कर पाया और उसके बाद स्टॉक ने एक नया लो स्टॉक ने बनाया। और 36 का अगर आप देखें तो काफ़ी टाइम से स्टॉक ने एक बेस बनाया हुआ है और अभी स्टॉक में जो ब्रेकआउट आया है आज वो है इसका 42 के ऊपर। 42 के ऊपर स्टॉक में ना सिर्फ आज ब्रेकआउट आया है, वॉल्यूम काफ़ी ज़बरदस्त के अंदर ट्रेड हुए और साथ में आज 42 के ऊपर स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। अब सवाल ये आता है कि इसके बाद स्टॉक का नेक्स्ट मूव किस डायरेक्शन में जा सकता है। अब देखिए, अगर हम यहाँ से तो स्टॉक का आप जो नेक्स्ट रजिस्टेंस है वो इसका है फोर्टी सिक्स रुपीज़ का। अगर स्टॉक 46 के ऊपर निकल करके क्लोजिंग देता है तो डेफिनेटली इस बार स्टॉक जो है फोर्टी फाइव के, फोर्टी, फिफ्टी फाइव से लेकर के 60 के तरफ जा सकते हैं। अब अगर हम आज की क्लोजिंग की बात करें तो अभी भी इसके अंदर बाय करने के लिए जो आफ्टर मार्केट ऑर्डर की अगर बात करें वो काफ़ी बड़ी मात्रा में लगे हुए हैं, लगभग five lakh sixty six thousand two hundred forty nine shares, जिसके अंदर नंबर ऑफ बायर्स की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ बायर्स 102 है। तो ओवरऑल यहाँ पर जो क्लोजिंग है वो इसकी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आज इसकी देखी गई है। और यहाँ से अगर हम देखें इस स्टॉक में तो स्टॉक यहाँ से अगर 46 की तरफ निकलता है तो डेफिनेटली स्टॉक एक अच्छा रिटर्न हमको देकर के जा सकता है इस बार और इसके अंदर एक ट्रेड लिया जा सकता है। स्टॉप लॉस इसके अंदर हम लोग जो फॉलो करेंगे यहाँ से वो इसके अंदर रहेगा थर्टी नाइन रुपीज़ का। थर्टी नाइन का स्टॉप लॉस है, हालांकि स्टॉक 36 तक सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड uh, यहाँ से अगर हम देखें तो स्टॉक आज चवालीस रुपये सत्तर पैसे पर स्टॉक क्लोज हुआ है और फर्स्ट टारगेट इसका अगर हम देखें तो कल स्टॉक हमें 46 तक जाता है तो अच्छी बात है, 46 पर जाता है तो थोड़ा सा वो लोग प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे जिन लोगों ने इस स्टॉक को 36 के आसपास बाई किया है, तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग कल इसके अंदर देखी जा सकती है, तो थोड़ा सा कॉशियस रहें। अगर आपको कल डिप में बाई करने का मौका मिलता है, यानी कि अगर आपको ये स्टॉक कल बयालीस रुपये से लेके तैंतालीस रुपये के बीच में मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलता तो अपसाइड में 46 के ऊपर जो इसके अंदर तेजी आएगी। और टारगेट इसके अंदर फर्स्ट जो है हमारा 46 का है, सेकंड टारगेट स्टॉक के अंदर निकल करके आता है 49 का और इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट स्टॉक का रहेगा वो इसके अंदर रहेगा पचपन प्लस का।
यानी कि इस बार काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि आईडीबीआई बैंक के अंदर काफ़ी तेज़ी आ सकती है, बिकॉज जिस तरीके से इसकी क्रेडिट प्रोफाइल को देखते हुए इसकी रेटिंग को अपग्रेड किया गया है, यहाँ पर एक इंडिकेशन मिल रहा है मार्केट की तरफ से कि इसके अंदर एक अच्छा मूव आने वाले हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक आता है इस लिस्ट के अंदर उसका नाम है भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स भेल, जिसको हम शॉर्ट में जानते हैं भेल के नाम से। इसको आपको याद है ये स्टॉक आपको दो से चार दिन पहले भी आपको रिकमेंड किया गया था। टारगेट जो इसका था वो सिक्सटी प्लस का था और आज स्टॉक जो है सिक्सटी को टेस्ट किया स्टॉक ने और सिक्सटी के ऊपर ही क्लोजिंग दी है, तो इसके अंदर भी काफ़ी ज़बरदस्त जो है ब्रेकआउट आया है। और अगर आप देखें वॉल्यूम के अंदर भी काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट है, वॉल्यूम काफ़ी ज़बरदस्त के अंदर आज इंट्राडे के अंदर ट्रेड हुए हैं। और साथ में अगर हम देखें यहाँ से आज क्वेश्चन ये आता है कि इसके अंदर इतनी तेज़ी क्यों आई स्टॉक के अंदर। पिछले अगर हम देखें कई दिनों से स्टॉक लगातार दौड़ रहे हैं, इसके पीछे का कारण ये है कि इसको गोवा शिपयार्ड्स की तरफ से इस तरफ से इसको जो ऑर्डर मिला है और उस ऑर्डर की वजह से इसके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ी बनी हुई है। और इस ऑर्डर के तहत इसको करना क्या है, इसको S R G M supply करना है, एस आर जी एम जिसको इन शॉर्ट में एस आर जी एम बोलते हैं, और इसकी फुल फॉर्म है सुपर रैपिड गन माउंट। तो बेसिकली इसको इसकी जो हरिद्वार की यूनिट है भेल की, वहाँ पर इसको जो है मैन्युफैक्चर करना है, तैयार करना है, प्रॉपर सिस्टम जो है तैयार करके देना है इसको, और जिसकी वजह से मार्केट में इस स्टॉक के अंदर आज काफ़ी भयंकर तेज़ी आई है। तो इसको जो ऑर्डर मिला है इसके बाद इसके अंदर तेज़ी तो आई है और साथ में यहाँ से जो ब्रेकआउट इसके अंदर आया है और इसके बाद स्टॉक किस डायरेक्शन में निकल सकता है, तो फर्स्ट जो टारगेट स्टॉक का निकल करके आता है वो यहाँ से है सिक्सटी थ्री रुपीज़ का। सेकंड टारगेट स्टॉक का जो रहेगा वो इसके अंदर रहेगा सिक्सटी फाइव का और नेक्स्ट टारगेट स्टॉक का सेवेंटी प्लस का है। और आने वाले दो से तीन हफ्ते बहुत ज़्यादा इसके लिए अच्छे रहेंगे ऐसी उम्मीद है। और इसके अंदर जो स्टॉप लॉस हम लोगों को फॉलो करने के लिए रहेगा वो इसके अंदर रहेगा फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का। छोटा स्टॉप लॉस है और टारगेट भी इसके छोटे छोटे लिए गए हैं और हो सकता है स्टॉक कल ही आपको सिक्सटी थ्री का टारगेट दिखा जाए। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक आता है उसका नाम है फिनोलेक्स इंडस्ट्री, जिसको एनएससी के ऊपर फिन पाइप के नाम से इसका आपको जो है नाम मिल जाएगा। इसके अंदर भी काफ़ी ज़बरदस्त इसके अंदर ब्रेकआउट आया है और क्लोजिंग इसकी काफ़ी ज़बरदस्त इसके अंदर आज रही है और वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छे आज इसके अंदर इंट्राडे में ट्रेड हुए हैं, लगभग thirty seven lakh eight thousand six hundred sixty two quantities आज इसके अंदर ट्रेड हुई है। और इसके अगर देखें लास्ट इसके जून क्वार्टर के जो नंबर आए थे जून दो हज़ार इक्कीस के, वो भी इसके बहुत ज़बरदस्त इसके कंपनी के आए थे। काफ़ी ज़बरदस्त कंपनी ने सेल रिपोर्ट की थी। कंपनी के फंडामेंटल पर अगर हम नज़र डालें, कंपनी के फंडामेंटल बहुत स्ट्रॉन्ग है और अंडर वैल्यूड शेयर यहाँ से नज़र आता है ये स्टॉक। और रिसेंटली अगर देखें तो स्टॉक जो है इक्कीस अप्रैल सॉरी पंद्रह अप्रैल को ये स्टॉक जो है स्प्लिट हुआ था। जिन लोगों को नहीं मालूम उन लोगों को शायद आ, मालूम होना चाहिए ये स्टॉक बात कि ये स्टॉक जो है दस रुपये इसके पहले फेस वैल्यू हुआ करती थी, दस रुपये से ये स्टॉक जो है स्प्लिट हो गया दो रुपये पर शेयर की फेस वैल्यू के ऊपर। एंड यहाँ से इसके बाद स्टॉक ने चौदह सितंबर को एक नहीं दो डिविडेंड भी कंपनी ने पे किए थे। एक स्पेशल डिविडेंड था हंड्रेड परसेंट यानी दो रुपये पर शेयर का, और इसके अलावा इसने एक फाइनल डिविडेंड भी पे किया था रिसेंटली चौदह सितंबर को ही दो रुपये पर शेयर का, यानी कि हंड्रेड परसेंट कंपनी ने फेस वैल्यू के ऊपर डिविडेंड भी पे किया है। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है, साल में दो दो बार डिविडेंड पे कर देती है। और अभी इसके देखिए फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं। और अब इसके अंदर जो चार्ट में यहाँ पर जो चार्ट बस्टर यहाँ पर इसने चार्ट में एक धमाका किया है वो इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अगर हम देखें तो ये स्टॉक अभी काफ़ी अच्छी रिटर्न और देने की इसके अंदर क्षमताएं हैं। अभी स्टॉक दो सौ आठ अस्सी पैसे पर ये स्टॉक अभी क्लोज हुआ है। अभी यहाँ से इसके जो टारगेट निकल करके आते हैं, फर्स्ट टारगेट हमें 212 का स्टॉक दिखाएगा, नेक्स्ट टारगेट स्टॉक हमें 218 का, एंड इसके बाद स्टॉक 225 प्लस के टारगेट हम लोग को दिखा सकते हैं। एंड स्टॉक अगर 225 के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली इस बार स्टॉक जो है 240 प्लस तक भी जा सकता है। शॉर्ट टर्म का जो इसका टारगेट है 240 प्लस का है। एंड अगर हम यहाँ से स्टॉप लॉस फॉलो करते हैं तो स्टॉप लॉस के अंदर जो रहेगा वो इसके अंदर रहेगा 196 का। एक सौ छियानवे का स्टॉप लॉस है, जो कि काफ़ी बड़ा स्टॉप लॉस है, बिकॉज जिस हिसाब से आज कैंडल बनी है इसके अकॉर्डिंग अगर कल के बाद थोड़ी बहुत एक दो दिन अगर गिरावट भी आती है स्टॉक में, थोड़ी बहुत जो है प्रॉफिट बुकिंग भी आती है, तब भी स्टॉक 196 तक सेफ है। और एक सौ नब्बे, नाइन, वन नाइन्टी सिक्स से नीचे निकलता है तो स्टॉक डेफिनेटली 180 से 190 के बीच में उसका काफ़ी अच्छा रेंज है कंसोलिडेशन का, वहाँ पर वापस जा सकता है। तो इन टारगेट्स के लिए आप लोग स्टॉक के अंदर प्ले कर सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉक आता है उसका नाम है computer age management system services, sorry. तो यहाँ पर जो नेक्स्ट स्टॉक है जिसका नाम है कैम्स। रिसेंटली स्टॉक ये लिस्ट हुआ था मार्केट के अंदर, जिसके बाद इसके अंदर काफ़ी ज़बरदस्त तेजी स्टॉक में आई, एक नया स्टॉक ने हाई बनाया। एंड अभी अगर देखें पिछले काफ़ी दिनों से स्टॉक लगातार नेगेटिव जो है आ, एक कैंडल यहाँ पर फॉर्म कर रहा था, नेगेटिव ट्रेंड स्टॉक के अंदर था, बट आज इसके अंदर वॉल्यूम के अंदर काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट स्टॉक के अंदर आया है। और जो उसका लोअर बॉलिंगर बैंड है वहीं से एग्जैक्टली स्टॉक जो है आज इसने रिटर्न करना यानी ट्रेंड रिवर्सल लेना स्टार्ट किया है। तो इस कैंडल के बाद इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि अब इस स्टॉक का जो सपोर्ट बन चुका है वो इसका यहाँ से 3250 का है। तो 3250 का स्टॉक का काफ़ी अच्छा सपोर्ट यहाँ से बन रहा है। और अप साइड में स्टॉक यहाँ से इसी तरह से कंटिन्यू रिवर्सल लेता है तो डेफिनेटली इस बार स्टॉक यहाँ से 3500, देन इसके बाद स्टॉक 35.80, देन उसके बाद 36.50 का स्टॉक डेफिनेटली इस बार हम लोग को टारगेट दिखा सकता है, सॉरी 37.50 का, यानी 3750 तक स्टॉक जा सकता है। एंड रिसेंटली जैसे कि आप लोगों ने देखा था 23 सितंबर 2021 को आ, कंपनी ने यानी केम, कैम्स ने और के फिनटेक ने, के फिनटेक जो कि एक रजिस्ट्रार है, तो इन दोनों ने मिलकर के लॉन्च किया था इंडिया का first interoperable investment management platform. तो काफ़ी बड़ी कंपनी के पास अपॉर्चुनिटीज़ मार्केट में है, आगे चल करके मिलती रहेंगी। तो ये स्टॉक भी जो है अगर इस लोअर लेवल पर हमको मिलता है तो डेफिनेटली वहाँ पर एक रिस्क लेना चाहिए स्टॉप लॉस के साथ। इसके बाद इस लिस्ट में जो लास्ट नेम आता है उसका नाम है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। देखिए पी एफ, PFC के अंदर आपको याद है, आपको ये स्टॉक जब एक सौ बीस रुपये पर ट्रेड किया करता था तब लगातार आपसे बोला था कि ये स्टॉक जो है काफ़ी अच्छी रिटर्न देकर के जाएगा आने वाले दो से चार महीने के अंदर। शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छी रिटर्न दे सकता है, कम से कम में बीस से पच्चीस परसेंट की अपसाइड इसके अंदर देखी जा सकती है। और आज अगर आप देखें तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है जो कि इसका 140 के लेवल के ऊपर था। और आज वॉल्यूम इसके अंदर अगर आप देखें तो वॉल्यूम बहुत ज़बरदस्त के अंदर ब्रेकआउट है वॉल्यूम के साथ, और बॉलिंगर बैंड के ऊपर एग्जैक्टली आज स्टॉक जो है क्लोज भी हुआ है। तो ये इसके अंदर काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट है और यहाँ से अभी इसके अंदर इसी तरह से तेज़ी मेंटेन रहती है तो अभी स्टॉक के अंदर कन्विक्शन है कि यहाँ से स्टॉक जो है सेकंड टारगेट जो देकर के जाएगा वो इसका 148 का रहेगा। और ये जो 148 का टारगेट है इसको येस सिक्योरिटीज़ ने भी रिकमेंड किया था रिसेंटली चौबीस सितंबर को।
तो 24 सितंबर को येस सिक्योरिटीज़ की तरफ से भी जो इसका टारगेट आया था 148 का था और अब ऐसा लग रहा है कि ठीक तीन से चार दिन बाद उनका भी टारगेट जो है कल आ जाएगा। तो इसका फर्स्ट टारगेट 148 का है, सेकंड टारगेट स्टॉक का 153 का है और नेक्स्ट टारगेट स्टॉक का 160 प्लस का है, और जो कि काफ़ी क्रूशियल टारगेट है इसके लिए 160 का। एंड, uh, अगर स्टॉक इस बार 150 के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली 160 के ऊपर भी निकल सकता है। एंड यहाँ से इसके अंदर जो हम लोग स्टॉप लॉस फॉलो करेंगे वो इसके अंदर रहेगा 138 का। 138 का स्टॉप लॉस है, 143 पर आज स्टॉक क्लोज हुआ है, तो काफ़ी अच्छी रिटर्न देने की अभी भी इसके अंदर क्षमताएं हैं स्टॉक के अंदर। एंड आपके लिए आज जो फाइव स्टॉक हमने दिए हैं ये है काफ़ी अट्रैक्टिव स्टॉक्स है, काफ़ी अच्छी इनके अंदर ब्रेकआउट्स आए हैं और ये डेफिनेटली हम लोगों को काफ़ी अच्छी रिटर्न दे करके जा सकते हैं। बस यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस किसी भी कंडीशन में मिस नहीं करना है। एंड इसके बाद गाइस आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट साथ। तब तक के लिए thank you so much for listening, have a nice day.